शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें कितना सस्ता है पांसो रुपे ये हुई ना बाहत देखने में दो अच्छा लगता है काम भी बहुत अच्छा करेगा फिर मिलते हैं ओके बाई यही है यही वो लड़का है जो स्केचिंग करता है तुम्हें पता तो है न ये काम इतना आसान नहीं है हमें आखे और इसी चाहिए हाँ मुझे पता है अगर बस स्केचिंग करनी है तो मैं ऐसे आसानी से कर सकता हूँ हेई तुमने का बस स्केचिंग अभी तुम्हें एक ही दिन हुआ है तुम्हें और भैतर करना होगा देखो जब हमें सही सुराग मिलेंगे तब ही हम अच्छे से क्रिमिनल को पकड़ पाएंगे तुम इतना लैटली मतलो यह कैसा है यह है दूसरा प्राइस मैंने न दोनों को बैक से बाहर भी नहीं निकाला ओके ठीक है तो फिर शुरू करो जल्दी करो जल्दी तो जैसा तुम पहले पता चुकी हो हाँ तो वो लगभग 20 साल से कम का है है न उसकी उम्र लगभग इतनी होगी हाँ सही कहा और उसके बाल कैसे थे उसके बाल बहुत उल्जे हुए थे लंबे लंबे और यहाँ हाँ सर बहुत ही लंबे बाल थे कंधे तक थे और उसकी आखें कैसी थी उसकी आखें एकदम काली थी उसकी आखें पूरी तरह काली थी या पिर उसकी आखों के घेरे भी काले थे मेरा मतलब कि जैसे ठीक से ना सोने वालों की होती है या ड्रग एटिक्ट की होती है था किसी आखे थी सर और उसकी गंध कैसी थी यह क्या कुछ भी पूछ रहा है कोई पिमपल था क्या और शायद पिमपल तो नहीं थे लेकिन हाँ उसकी गर्दन पे पाई और यहाँ पे एक निशान था बिल्कुल डार्क तुम्हें याद है कि उसका आकार किस तरह का था एक ग्रिल जैसा इसक्वायर के आकार का ग्रिल बस हो गया मैं कुछ कहना चाहता हूँ साजेंट खैर जैसा कि इन्होंने मुझे बताया मुझे लगता है कि वो चोर बहुत ही चाला किस्म का है और हमसे बचने की कोशिश कर रहा है उसने जो चुराया है वो है कोर आई सेवन या हम उसे हाइपर रिजर की बोर्ड भी कह सकते है उसके बारे में कुछ लोग ही जानकारी रखते है और उसके उल्जे हुए बाल और उसके शरीर की गंद ऐसा लगता है कि वो अपना ख्याल नहीं रखता होगा आगे बताओ मुझे लगता है कि वो एक computer technician या फिर कोई gamer होगा वो एक विरोजगार gamer हो सकता है कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है अगर आपको कोई जानकारी चाहिए तो मेरे ख्याल से आपको game center जाना चाहिए सबसे तिज इंटरनेट वही होता है गेमर लोग इंटरनेट की speed पर हमेशा बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं तो मेरे ख्याल से आपको वहाँ जाकर कोशिश करनी चाहिए ऐसा लगता है कि जैसे तुम ही एक police वाले हो क्यों? सही कहा न? मैं तो बस ऐसे ही बता रहा था एक्शली मुझे भी game खेलना बहुत पसंद है न? ओके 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 ये लो ये तुम्हारी fees है मैं तुम्हें काम के लिए दुबारा बुलाओंगा जी शुक्रिया ओके तुम जा सकते हो नहीं तो लेट हो जाओगे ये भी अपने साथ ले जाओ हां बिलकुल ज़रा दिखाना एकदम पॉफिट बना है यहां टैलेंटेड है हेलो साजेंट वो स्केच वाल आदमी यहां ब्रिज के पास एक कली के कोने में मुझे दिखाई दिया है हां जी हां कौन है बे तु मेरा पीछा क्यूं कर रहा है मैं तुम्हें जानता हूँ तुम्हें कीबोर्ड चोर हो है न मुझ बंद रख मेरा पीछा मत करना आद एरोक मुझे तेरे टैडू अच्छी तरह आदे अभी सरेंडर कर तुझे मैं चोर दिख रहा हूं कुमीने चोर तेरी तुमें पॉप शुट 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 सूरेंडर कार मुझे नहीं बतार सुरेंडर कार यह ऐसे नहीं मानेगा इससे सबख सिखाता हम मुझे नहीं पता आप मुझे कितना जानते हैं मेरा नाम है अमन मैं एक आईटी वरका यहीं कहें कि मैं एक टेक्नीशन हूँ मुझे एक ऑफिस कंप्यूटर टेक्नीशन कहना ज्यादा सही रहेगा मैं उल्जरों में पढ़ता रहता हूँ मैं चित्रकारी में अच्छा हूँ आसपास की चीजों का ध्यान रखता हूँ कहानियों को जोडने में बाहिर हूँ मैं अपनी ऐसी बोरिंग लाइफ में भी रोमांच ढोड़ लेता हूँ और ये भी एक ऐसी उल्जर्ण थी जिसने मुझे रोमांच जित किया बले ही थोड़ा बहुत खत्रे से भरा हूँ था हे पैंग क्या तुने निउस देखी एक और आदमी लापता हो गया है एक और हाँ सच में दू आदमी पिछले महीने और दू आदमी इस महीने एसे तो चार आदमी गायब हो गये ये ज्या हो रहा है हमारे ओफिस में डर लग रहा है मुझे आँ सही का ऐसा लग रहा है कि ये कोई सीरियल किलर है सच में एक सीरियल किलर? आँ सीरियल किलर है क्या कहीं नौप तो नहीं वो भी हो सकता है क्या? उस पर लजाम मत लगाओ हेई, लगता है वो आ रहा है कितनी लंबी उम्र है इसकी देखो देखो कैसे कर रहा है वो यह दरूर कहीं किरा होगा हाँ सही का सॉरी यह चश्मा पैन के लिए लगा सॉरी यार मैंने तुम्हें आते हो नहीं देखा तुम्हें इसे बद्भू आ रही है अरी कहा थे तुम्हें बहुत गंदे कपड़े पेने हो मैंने एक क्रिमिनल को अरेस्ट करवाया था अरेस्ट करवाया? गेम में ना? कौन से गेम केल ले थे? वैसे ही कभी बूर नहीं होता है जा यह तो हमेशा कही है क्या तुम्हें पता है? पूरे ओफिस में तुम्हें कोई पसंद नहीं करता है अब बताओ कि तुम सच में कहा थे? वैका अरे जल्दी से सच्चाई बता दो मेरी बात का बुरा मत मानना पर मेरे और अपने कपड़े देखो जरा अरे दोनों में कितना अंतर है तुम्हें कुछ को बदलना होगा थोड़ा अच्छे कपड़े पहना करो ता कि लोग तुमसे प्यार करें समझ गया मन? आप सोच रहे होंगे कि मैं क्या ढोड़ रहा हूँ मैं इस आत्मे का मुँ बंद करने के लिए कुछ ढूल रहा हूँ आपको पता है किसी की बहुत ज्यादा बखवा सुनने के बाद क्या होता है सामने वाले पर बहुत ज्यादा कुछ साहता है ये क्या हो रहा है? मिस्टर सुचाट बस कुछ नहीं और तुम इसने अजीब क्यों लग रहे हो? बॉस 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 मैं बता हूँ क्या आमन पता है अगर मैं नहीं होता तो आज तरी बच जाती ओ हाँ इसलिए तो मैं तेरा इतना ख्याल रखता हूँ हाँ सही कहा तुझे पता है क्या? आफिस में वो हमें बहुत गंधी तरह से ट्रिल करता है लेकिन तू? फिर भी कूल रहता है मैंने देखा है जो भी हो तुझे हमेशा ऐसे ही कूल रहना चाहिए और कभी शौप मत करना बस तू कभी अपने आपको टफ मत बनाना अरे चुप कर ऐसे बोल बोल के मेरा दिमाग खराब मत कर तुझे लपा तुझे लपा तुम्हें यह का खाना कैसा लगा? अगली बर मैं तुम्हें दूसरी जगा ले जाऊँगा वहां का खाना और भी टेस्टी है हाई एक नहीं डिटिरल कंटेंट में कर यार तुम्हां मेरे साथ चलना चाहिए मज़ा आएगा देखू तुम्हां कॉफी प्योगी कॉफी कसाथ और कुछ देना अरे चलना देखते हैं कहां आना नहीं तुम्हें चली जाएगी वह माफ कीजिएगा क्या मैं अपना काम कर सकती हूँ अरे जरा उसको देख बिचलना नीला पड़ गया ओकी कोई बात नहीं देखो ने क्या बोल रही है उसका नाम क्या है इसका नाम शिल्पा है क्या बात है शिल्पा कितना खुबसूरत नाम है पता नहीं क्यों उस पर से मेरा ध्यान हटी नहीं रहा है और पता नहीं किस वज़ा से मैं रोजरिन का फैन मन गया हूँ क्या हुआ चला गया पुलीस कोवाल है मुझे बारनेहीं यहाँ कोई पुलिस वाले नहीं है, सर्फ मैं हूँ और तुम हो अने नहीं ए रोक जहाँ जहाँ वाल ए Waar कुछ। कि गु़ जो! लाओ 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 ला है क्या हुआ तुम्हें हमें डील करना था हुआ है कहा भाग रहा है वो भी हमसे बज़कर मैं शरेंडर कर रहा हुआ छण मुझे好好 मुझे उठ्मारना मनें सरेंडर कर रहा हुआ हमत्मारर रखो गोली म informações भ tax कर यूअ मुझे मुझे आरेस्ट कर रेला प्लीज मुझे आरेस्ट कर लो मुझे हिद्मारना तक्र Cantonर है ज्लदी आरेस्ट कर यूआए ये मुक्का लोगों का टैक्स चुराने के लिए था और ये जो तुने गोली चलाई उसके लिए सुन तुझे इतनी आसानी से नहीं छोड़ूगा तेरी वज़े से मेरी नी नहीं धराम हुई है कमीन है कहीं कहें होट होट नहीं और ये उन बे कसूरों के लिए है जो जेल में है तुम फिर आ गई है तुम यहां आने किस ने दिया हा तुम अभी इसके लाइक नहीं हो और हाँ एक और बात हम दोनों का डिपार्टमेंट अलग अलग है मेरे काम में टांग मत अड़ा आओ मैं समझ गई लेकिन मैं खुद को रोक नहीं पाई और मुझे यकीन है कि आप और मैं बहुत जल्दी एक ही डिपार्टमेंट को जॉइन करने वाले हैं तुमसे कितनी बार काया मैंने मैं तुम्हारा सीनियर नहीं हूँ पर क्यों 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 क्या मतलब हम अभी इतने क्लोस नहीं इसलिए मुझे इतनी रिस्पेक्ट नहीं चाहिए और क्या सोच के पुलीस में आ गई इतनी नाजग बॉड़ी के साथ क्रिमिनल्स को पकड़ पाओगी जा और कुछ और करो अभी तुम जो चाहिए कहलो लेकिन ये याद रखना कि मैं कभी भी हार नहीं मानने वाली हूँ समझे तुम तुमने जो कहा वो मेरे लिए रुकावट है जिसको मुझे पार करना है फिर तुम जान जाओगे कि जो भी मैंने किया वो सही किया ओके अचा सुनिये इस क्रिमिनल को सीन से बाहर लेकर जाएए ठेक है ये सर ओफ चल चल उट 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 जल एए तूम यहां क्यों खड़ी हो जाओ यहां से मुझे फोन पर बात करनी है साही वक्त पर फोन के है सर यह केस क्लोज हो चुका है लगता है अब मुझे भी छुट्टी ले लेने ही चाहिए सौरी तुम नहीं जा सकते हैं हमारे पास एक और नया केस है एक आदमे लापता हो चुका है मैं चाहता हूँ कि इस केस को तुम हैंडल करो एक मिसिंग परसन का केस यह आप दूसरे डेपार्टमेंट को भी तो दे सकते हैं तुम यह किस इतना आसान नहीं है मुझे इसके लिए पैस आफिसर चाहिए मुझे लगता है किस काम के लिए तुम बिलकु सही हो क्या तुम सोचते हो कि मैं यह इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि यह मुझे एक सीरियल किलर का किस नजरा रहे एक सीरियल किलर है जब सभी का ध्यान इस वक्त सीरियल किलर और आसपास के लापता लोगों पर है उस वक्त भी मेरा ध्यान सिर्फ एक ही शक्स पर है शिल्पा मामुली सी चीजे भी जैसे उसका काम करना टाइपिंग चलना वो जो कुछ भी करती है वो सब मुझे स्पेशल लगता है क्या मैं थोड़ी चीनी ले सकती हूँ वाओ कितनी प्यारी आवाज है कितने पैकेट चाहिए चार चार पैकेट चार पैकेट चार पैकेट ये लो इसकी पाफ्यूम तो कमाल की है मुझे पहले कभी इतनी कमाल की खुछबू नहीं मिली तुम कौनसा म्यूजिक सुनते हूँ मैं सुनता हूँ मैं ये सुनोगे पता नहीं मुझे क्या हो गया हम लोगों की शकल एक दूसरे से मिलती है तुम्हें देखकर मुझे ऐसा लगता है कि तुम मेरी बहन हो चलो जो भी है मुद्धे प्याते एक्चुली मेरे घर में पार्टी है तुम आओगी क्या मेरे मतलब तुम आओगी तुम मेरे घर बालों को बहुत अच्छा रागेगा मेरे मम्मी बबा देखके चौक जाएंगे कि उनकी दूसरी बेटी कहां से आगई जो कुछ भी शिल्पा करती है वो अगर स्पेशल ना भी हो तो फिर भी पता नहीं कि वो मेरे लिए स्पेशल है ऐसा लगता है वो बिना किसी से मतलब रखे अपना काम कर रही है और अपनी जिन्दगी जी रही है वो यहां के बाकी लोगों से बहुत अलग है जो खुद को दूसरों से अलग बनाने की और अकरशक बनने की कोशिश करते हैं ताकि लोग उन्हें कि अपना सके अच्छा सुनों दोस्तों मैं तुम लोगों को एक मस्त पाटी देने वाला हूं मेरे अंकल का जो फार्मोस है ना उसमें दूंगा अरे तुम्हारे हाथ में तो नहीं लगी ना नहीं सब दीक है वो आइम सॉर्षी मेरी वजय से तुम्हें चोट लग गई ना नहीं कोई बात नहीं बहुत साथ आपने जानबुच के थोड़ी क्या था देखो तुम बुरा मत मानना वो तुम्हें संकी कह रहा था कभी-कभी ऐसा मेरे साथ होता है है मुझे कोई परिशानी नहीं है अगर तुम सच में संकी हो तो भी मज़े लगता है बॉस मुझे यहां से जाना चाहिए बहुत काम बागी है कितनी बार समझाया है जब हम अकेले हो तो तो मुझे बॉस मत बुलाना मेरे नाम से मुझे बुलाओ बुलाओ ना मेरे नाम से अब बुलाओ ना वैसे तो फिर आप ही बताईए कि मैं आपको क्या बूलूं कि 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 कि